क्या आप भी अपना income tax filing करने के लिए तैयार हैं और जानना चाहते हैं कि आपको ITR-1 से लेकर ITR-7 यानी ITR 1 से ITR 7 जो फॉर्म है उनमें से कौन सा फॉर्म आपको भरना चाहिए? तो इस वीडियो में मैं financial year 22-23 जिसका टैक्स रिटर्न हम 2023 में भर रहे हैं उसके लिए क्या-क्या जो है वो फॉर्म में प्रावधान है और किस पर्सन को, आप सैलरीड हैं तो कौन सा भरना चाहिए, पेंशनर हैं तो कौन सा भरना चाहिए, आपको कैपिटल गेन हुआ है तो कौन सा भरना चाहिए, आप कोई छोटे बिजनेस हैं तो कौन सा फॉर्म भरना चाहिए, आप एनआरआई हैं तो कौन सा फॉर्म भरना चाहिए। तो इस तरीके से मैं एक एक करके सारे फॉर्म्स को मैं आपको बेसिक में आपको मैं समझाऊंगा कि किसको कौन सा फॉर्म भरना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे फॉर्म 1। फॉर्म 1 जो है वो बेसिक फॉर्म है जो सैलरीड एम्प्लॉयज़ के लिए, यदि आपकी इनकम सिर्फ सैलरी से हुई है, थोड़ा बहुत आपको ब्याज मिला है और उसके अलावा जो कुछ हाउस वगैरह या कोई हाउसिंग प्रॉपर्टी आपने रेंट पे दी है उससे रेंट मिला हो, अगर ये ही आपकी इनकम है तो आप ये फॉर्म भर सकते हैं। एनआरआईज जो हैं वो ये फॉर्म नहीं भर सकते। और इस फॉर्म के भरने की आपकी जो हायर लिमिट है वो है 50 लाख, यानी आपकी सारी इनकम जो salary, income from housing property या इंटरेस्ट मिला के 50 लाख से ऊपर नहीं होना चाहिए। अगर 50 लाख से नीचे है तो आप ये भर सकते हैं। इस फॉर्म को भरने के लिए नॉर्मली आपके पास अगर आपके एम्प्लॉयर से आपको फॉर्म 16 मिला है तो आप उसके बेसिस पे इसे भर सकते हैं। अब बात करते हैं फॉर्म ITR 2 की। ITR 2 जो सैलरी वाले हैं, जिसमें HUF भी आता है ITR 2 में, यदि आपकी इनकम 50 लाख से ऊपर है तो आप ये फॉर्म भरेंगे। इस फॉर्म में वो लोग भी आ जाते हैं जिनकी सैलरी इनकम है लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने शेयर में या म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट किया है और उसमें कुछ कैपिटल गेन हुआ है, तो भी आपको ITR 2 भरना है। ITR 2 जो है वो NRI द्वारा भी भरा जा सकता है। तो इसमें आपकी सैलरी इनकम हो सकती है, इसमें हाउसिंग इनकम हो सकती है, इसमें आपकी इंटरेस्ट इनकम हो सकती है और आपका कैपिटल गेन हो सकता है। यदि कैपिटल गेन वगैरह नहीं भी है लेकिन अगर आपकी इनकम 50 लाख से ऊपर है तो भी आपको यही फॉर्म भरना है। ITR 3 जो है वो बिजनेसेस के लिए है या इंडिविजुअल जो जिनकी बिजनेस अर्निंग है या जो लोग स्टॉक मार्केट में इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं या जो स्टॉक मार्केट में फ्यूचर्स एंड ऑप्शन ट्रेड करते हैं, तो बिजनेस इनकम अगर आपकी है, फ्यूचर एंड ऑप्शन की इनकम को बिजनेस इनकम माना जाता है। तो यदि आपकी बिजनेस इनकम है, चाहे आप इंडिविजुअल हो या कोई स्मॉल फर्म हो, तो आपको ITR 3 भरना होता है। तो ये ITR 3 ITR 2 से कैसे जो है डिफरेंट है। ITR 2 में आपका कोई ट्रेड इनकम नहीं है, आपकी कोई बिजनेस इनकम नहीं है। ITR 3 में आपकी बिजनेस इनकम है।
ITR 4 जो है वो उन इंडिविजुअल्स और कंपनीज को द्वारा भरा जाता है जो presumptive taxation का फ़ायदा लेते हैं। यदि आपका बिजनेस जो है वो उसकी इनकम 2 करोड़ से कम है और आप सेक्शन 44 AD के अंदर presumptive taxation का बेनिफिट लेके और टैक्स फाइल करना चाहते हैं तो आपको ITR 4 भरना है। इसी तरह से अगर आपके ऑक्यूपेशन के थ्रू अगर आपकी अर्निंग है और वो अर्निंग 50 लाख से कम है और उसमें अगर आप सेक्शन 44 ADA के अंदर अगर आप presumptive taxation भरना चाहते हैं तो भी आपको ITR 4 ही भरना है। तो ये ITR 4 जो है ये फ्रीलांसर्स के थ्रू भी भरा जा सकता है, जो कि सेक्शन 44 ADA के अंडर आ सकता है। ITR file जो है वो भरा जाता है पार्टनरशिप या पार्टनरशिप कंपनीज जिसे हम बोलते हैं LLPs, उनके द्वारा। तो यदि आप भी कोई LLP या पार्टनरशिप कंपनी या AOP चलाते हैं तो आप ITR 5 फाइल कर सकते हैं। ITR 6 जो है वो बिजनेसेस और कंपनीज द्वारा भरा जाता है, जिसमें सारा जो है profit and loss, balance sheet वगैरह मेंटेन करके और प्रॉपर उस फॉर्मेट में भरा जाता है ITR 6। ITR 7 एक स्पेशल केस है जो उन बिजनेसेस और कंपनी द्वारा भरा जाता है जो income tax पे नहीं करते हैं। तो यदि आपकी ऐसी कोई कंपनी है जो नॉर्मली ITR 6 में आती है लेकिन आ, किसी कारणवश किसी लॉ के द्वारा वो अगर income tax पे नहीं करती है तो ITR 6 की बजाय आपको ITR 7 भरना चाहिए। तो इन शॉर्ट अगर आपकी सैलरी इनकम है तो आप ITR 1 भरें। अगर आपकी सैलरी इनकम के अलावा, हाउसिंग इनकम के अलावा अगर आपका capital gains वगैरह भी है तो आप ITR 2 भरें। जिन लोगों की इनकम सिर्फ पेंशन से होती है और साथ में इंटरेस्ट होता है, अगर उनकी इनकम 50 लाख से कम है तो वो ITR 1 भरें, 50 लाख से ऊपर है तो वो ITR 2 भरें। जो इंडिविजुअल फ्यूचर्स एंड ऑप्शन या इंटरडे में ट्रेडिंग करते हैं उन्हें ITR 3 भरना है। जो इंडिविजुअल या बिजनेसेस presumptive taxation का यूज़ करना चाहते हैं उन्हें ITR 4 भरना है। जो प्रॉपर बिजनेसेस हैं जो presumptive taxation का यूज़ नहीं करना चाहते हैं उन्हें ITR 6 भरना है। तो मोटा मोटा ये सारा जो है वो ITR के फॉर्म है जो आपको I hope समझ में आया हो कि कौन सा ITR आपको भरना है आपके हिसाब से। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन हो कि मैं मेरी ये ये कंडीशन है, मुझे कौन सा ITR भरना है, तो आप नीचे क्वेश्चन में पूछ सकते हैं। Thank you.